नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका स्वागत है। आज के कुछ इंपॉर्टेंट हाइलाइट्स कि रूस पर हुए आतंकी हमले के बाद अब रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को चेंज करने जा रहे हैं। इस पॉलिसी के चेंज होते ही दुनिया एक बड़े युद्ध की तरफ आगे बढ़ जाएगी। वहीं भारत के राफेल तुर्की और Pakistan के कॉमन दुश्मन देश के अंदर उतर चुके हैं। भारत जल्द ही बावन देशों के साथ मिलकर के एक बहुत बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइज करने वाला है, जिसमें दुनिया के ताकतवर देश शामिल होंगे। साथ ही आज के इस वीडियो में China, Philippines, Bharat, UAE, Israel, Hezbollah, रूस से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल न्यूज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो रूस के दागिस्तान में बीते रविवार को एक साथ चार ठिकानों पर हमला किया जाता है। इन हमलों में पादरी और पुलिसकर्मियों सहित अब तक करीब पंद्रह लोगों की मौत हो चुकी है। शुरुआत में ये आंकड़े सिर्फ सात लोगों के थे, लेकिन जैसे जांच पड़ताल तेजी से की जाती है पता चलता है कि पंद्रह लोग मारे जा चुके हैं और इस अटैक में जिन आतंकियों ने हमला किया था उसमें से करीब छह को भी मारा जा चुका है। वैसे तो दागिस्तान में यह हमला होने वाला है, इसको लेकर के पहले ही कुछ इंटरनेशनल एजेंसीज ने रूस को वार्निंग दे दी थी, लेकिन इसके बावजूद भी आतंकियों ने इस बड़ी दुर्घटना को अंजाम दे दिया है। अगली बड़ी और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो इस समय भारत के राफेल ग्रीस में उतरने जा रहे हैं। ग्रीस में उतर करके एक बहुत बड़े सैन्य अभ्यास को किया जाएगा और ग्रीस Pakistan और तुर्की दोनों का ही दुश्मन है और भारत के राफेल ग्रीस पहुंचते ही इन दोनों देशों को मिर्ची लगने वाली है, क्योंकि ये दोनों ही देश भारत के लिए भी सेम मानसिकता रखते हैं। डिटेल्स की बात की जाए तो अलास्का में हुई अमेरिकी वायुसेना के साथ एक महत्वपूर्ण, जिसे हम रेड फ्लैग अभ्यास के नाम से जानते हैं, उससे भारतीय वायुसेना के आठ राफेल लड़ाकू विमान ग्रीस पहुंच रहे हैं। इतनी लंबी दूरी तय करने के बाद भारतीय वायुसेना ने इन्हें ग्रीस में उतारना सबसे इंपॉर्टेंट समझा और ग्रीस में उतर करके ग्रीस की एयरफोर्स के साथ मिलकर के एक सैन्य अभ्यास भी कराया जाएगा। ऐसे में सवाल उठता है कि भारत ने आखिरकार ग्रीस के अंदर ही अपने लड़ाकू विमान क्यों उतारे हैं। तो रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत के लिए ग्रीस एक महत्वपूर्ण रणनीतिक तौर पर सहयोगी है। इसके अलावा ग्रीस के पास पहले से ही राफेल लड़ाकू विमान है। ऐसे में ऐसे में भारत समय समय पर ग्रीस को इंपॉर्टेंस भी देता है। इसके अलावा हम दोनों ही देशों के जो दुश्मन हैं वो लगभग कॉमन है और ऐसा नहीं है कि पहली बार ये एक्सरसाइज की जा रही है ग्रीस में उतर करके। ऑलरेडी भारतीय वायुसेना ने ग्रीस की वायुसेना के साथ मिलकर के कई बार युद्ध अभ्यास किया है। हाल ही में ग्रीस के सैन्य चीफ जनरल दिमित्रियोस हुपिस ने भारत की यात्रा की थी। उस दौरान डिप्लोमेसी और अन्य संबंधों को लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स भी किए गए थे। वहीं अगस्त के महीने में भारत के अंदर होने वाली बहुराष्ट्रीय अभ्यास, जिसे तरंग शक्ति चौबीस के नाम से जाना जा रहा है, इसमें F sixteen block fifty two plus fighter jet शामिल होने वाले हैं। ये सभी भारत पहुंचेंगे और इंडियन एयरफोर्स का साथ मिलकर के एक सबसे बड़े अभ्यास को कंडक्ट किया जाएगा। इसमें अमेरिका, फ्रांस, इटली, जर्मनी सहित बावन देश शामिल होने की उम्मीद जताई जा रही है और इसमें से लगभग लगभग चालीस से पैंतालीस देश पार्टिसिपेट भी करने वाले हैं। तो ये बहुत बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइज होने वाली है भारत के अंदर। अगली और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो रूस ने फैसला किया है कि वो अपने डोमेस्टिक डिफेंस प्रोडक्शन को बढ़ाने जा रहे हैं। एक मीटिंग के दौरान पुतिन ने कहा कि रूस को सिर्फ अपने हथियारों पर भरोसा है और हमें जरूरत नहीं है किसी भी देश से हथियार लेने की, हम अब अपने स्वदेशी हथियारों के प्रोडक्शन को बढ़ाने जा रहे हैं। यहाँ रिसेंटली SPIEF, जिसे हम Saint Petersburg international economic forum के नाम से जानते हैं, इसमें इसी बात का जिक्र किया गया है। रशिया का कहना है कि अधिक से अधिक रूसी हथियारों का प्रोडक्शन किया जाए और जब से रूस और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हुई है तब से रूसी हथियारों की डिमांड दुनिया भर में बढ़ चुकी है। आज भारत भी रूस से तमाम हथियारों को खरीदने में लगा हुआ। अगर बात की जाए कि रूस के पास दुनिया का कितना बड़ा डिफेंस प्रोडक्शन है, तो आज रूस के अंदर जो सबसे बड़ा नौकरी प्रदान करने वाला क्षेत्र है वो रूस का डिफेंस सेक्टर है। आज करीब 3.5 मिलियन लोगों को रूस की डिफेंस इंडस्ट्री एम्प्लॉयमेंट देती है और रूस में करीब करीब 20% जो नौकरियां हैं वो सिर्फ डिफेंस सेक्टर में ही लोगों को मिलती हैं। रूस आज दुनिया के सबसे बड़े डिफेंस एक्सपोर्टर कंट्रीज के लिस्ट में शामिल है, जहां साल 2013 और 17 में टोटल ग्लोबल मार्केट साइज में इनकी 22% हिस्सेदारी थी। वहीं 2018 से 22 के बीच में 16% और 2023 में इन्होंने फ्रांस को पीछे छोड़ते हुए एक बार फिर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा डिफेंस एक्सपोर्टर कंट्री का नाम हासिल कर लिया है। अगली और सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो रूस अपने परमाणु इस्तेमाल करने वाली नीति को पूरी तरीके से बदलने की तैयारी में है। इस नए डॉक्ट्रिन के बाद रूस कम समय में अपने परमाणु हमले करने पर निर्णय आसानी से ले सकता है। रिसेंटली रूसी संसद में हो रही एक मीटिंग के दौरान इस पर बड़ा फैसला लिया गया है, जिसमें बताया गया कि रूस इस समय दुनिया की सबसे बड़ी परमाणु ताकत में से एक है। इसके बावजूद भी हम अपने इन हथियारों का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। ये शायद कहीं ना कहीं हमारी कमजोरी को रिफ्लेक्ट करने का काम करता है, लेकिन अब नए डॉक्ट्रिन के बाद इन सभी चीजों को चेंज किया जा सकता है। रूसी संसद की रक्षा समिति के प्रमुख अंद्रोई कार्तापोलेव ने रविवार को स्टेट न्यूज एजेंसी RAIA के अंदर इसकी बड़ी अनाउंसमेंट की है। लेकिन नए डॉक्ट्रिन के मुताबिक आखिर वो कौन कौन सी सिचुएशन है जहां पर रूस परमाणु हमला कर सकता है। पहली बड़ी कंडीशन कि रूस के ऊपर जब भी कोई अस्तित्व का खतरा पड़ता है, यानी कि रूस की टेरिटरी से अगर छेड़छाड़ की जाती है या फिर रूस को धमकाने की कोशिश की जाती है या फिर उससे सटे हुए जो भी देश हैं वो किसी और संगठन में शामिल होने की तैयारी कर सकते हैं, तो इसमें भी रूस अपनी इस नीति का इस्तेमाल कर सकता है। वहीं फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट के मुताबिक रूस और अमेरिका दुनिया के सबसे बड़े परमाणु शक्तियां हैं, जिनके पास दुनिया के करीब अट्ठासी फीसदी परमाणु हथियार हैं, तो इनकी कोई भी नीति दुनिया में बड़े युद्ध की तैयारी बना सकती है। देखते हैं आने वाले भविष्य में पश्चिमी देश इसको किस तरीके से काउंटर करते हैं। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो यह सामने निकल कर आ रही फिलीपींस से, जहां पर रिसेंटली फिलीपींस के साथ चीन ने क्या किया है हम सभी ने देखा है। रिसेंटली एक झड़प हो जाती है दोनों ही देशों के कुछ नागरिकों के बीच और वहां पर कुछ सैनिक भी शामिल होते हैं, जहां पर साउथ चाइना सी के अंदर चाकू कुल्हाड़ियों से लेकर के फिलीपींस के नौसेना कर्मियों के ऊपर हमला किया जाता है चीन की तरफ से, और चीन की इस हरकत की वजह से कई लोगों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। वैसे तो चीन की इस हरकत के बाद America, European Union, Japan, Australia और तमाम पश्चिमी देशों ने इस चीज़ की निंदा की थी, लेकिन ये बात हम भी जानते हैं कि जब तक देश का लीडर सामने निकल के नहीं आएगा और वो कुछ नहीं बोलेगा तब तक किसी भी देश के बोलने से कुछ नहीं होगा। और अब फाइनली फिलीपींस के राष्ट्रपति फर्डिनेंड मार्कोस ने चीन को खुली चुनौती दे दी है कि अगर दोबारा इस तरीके की हरकत चीन की तरफ से की जाती है तो वो चीन को माफ़ नहीं करेंगे और हमारी तरफ से कोई भी बड़ा एक्शन लिया जा सकता है। और चीन इस तरीके की हरकतें लगातार इसीलिए कर पा रहा है क्योंकि रिसेंटली फिलीपींस को हमने ब्रह्मोस मिसाइल एक्सपोर्ट की है और भविष्य में फिलीपींस और भी हथियार भारत से खरीदने की तैयारी में है और चीन इनको रोकने की कोशिश करने में लगा हुआ है और चीन साउथ चाइना सी के अंदर अपना कंट्रोल जमाना चाहता है। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये सामने निकल के आ रही है यूएई से, जहां पर ये कट्टर इस्लामिक देश है और ये अपने महिलाओं के लिए एक नए कानून को मंजूरी देने जा रहे हैं। हालांकि वहां की कैबिनेट से इस कानून को मंजूरी मिल चुकी है और कानून ये है कि यहाँ गर्भपात को कानूनी दर्जा देने की तैयारी की जा रही है, जहां बलात्कार और परिवार के व्यक्तियों द्वारा की गई किसी भी शिकार से अगर महिलाएं प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उन्हें गर्भपात की अनुमति दी जाएगी। शर्त यह है कि घटना की रिपोर्ट करानी जरूरी है। इसके अलावा 120 दिन से ज्यादा की प्रेगनेंसी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद उन्हें इस कानून के तहत अनुमति मिल जाएगी। हालांकि यूएई के इस बड़े फैसले के बाद अमेरिका के नौ स्टेट से आगे निकल जाएगा यूएई, क्योंकि आज भी अमेरिका के नौ ऐसे स्टेट है जहां पर इस तरीके के कानूनों को मंजूरी नहीं दी जाती है। यानी कि यूएई भी अब काफी ज्यादा मॉडर्नाइज होने की तरफ मूव कर रहा है। क्या कुछ सोचते हैं इस पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। अगली बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है भारत, इसराइल और अमेरिका से। रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल के अंदर प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने बीते रविवार को एक कैबिनेट बैठक की, जिस दौरान उन्होंने बताया कि उनको अमेरिका की तरफ से जो हथियार आते थे उनकी सप्लाई बहुत ज्यादा कम हो चुकी है। इसी तरीके से चलता रहा तो काफी बड़ी शॉर्टेज इसराइल के अंदर हो सकती है और पिछले चार महीनों के भीतर बहुत ज्यादा हथियारों की सप्लाई हो चुकी है। वहीं अमेरिका जो इसराइल को हथियार सप्लाई करता है वहां पर इलेक्शन का माहौल है। ऐसे में वहां की जो भी पार्टीज हैं वो कोई भी ऐसा फैसला नहीं लेना चाहेंगे जिससे वो इलेक्शन हार सके और इस समय जो बाइडन शायद इसी स्थिति में फंसे हुए हैं, क्योंकि वहां पर न सिर्फ उनके लोग बल्कि इंटरनेशनली भी प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारत है कि भारत ने इसराइल को जितना भी हो पा रहा है उस तरीके के हथियार एक्सपोर्ट करने शुरू कर दिए हैं। जहां अरबी मीडिया आउटलेट शफाक न्यूज के मुताबिक भारत की तरफ से कुछ तोप के गोले, हल्के हथियार, ड्रोन, इन सभी चीजों की आपूर्ति भारत की तरफ से इसराइल को की गई है। वैसे तो रिसेंटली खबर सामने निकल के आती है कि इसराइल ने हैदराबाद के अंदर हार्मिस 900 ड्रोन्स बनाने का काम किया है, जिसके बाद भारत से इन्हें एक्सपोर्ट किया गया है। लेकिन उसके बाद भारत इस बात की पुष्टि करता है कि हमने कंप्लीट कोई भी हथियार नहीं भेजा है, बल्कि कुछ कंपोनेंट्स भारत की तरफ से भेजे गए हैं। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि इस समय हम इसराइल का साथ दे रहे हैं, क्योंकि इसराइल वो देश है जिसने कारगिल जंग में भारत की बहुत ज्यादा मदद की थी। इसराइल ही वो देश है जिसने अपने मिलिट्री हथियारों में से हथियार निकाल करके भारत को सौंप दिया था ताकि हम कारगिल जंग को अपने दम पर बड़े स्तर पर लड़ सकें। वहीं भारत समय समय पर इसराइल की मदद के लिए खड़ा रहता है। अगली बड़ी अपडेट की बात की जाए तो इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच जो टेंशन हैं वो लगातार बढ़ते चली जा रही है और अब अलग अलग कंट्रीज से हजारों लड़के हिजबुल्लाह का साथ देने के लिए तैयार हो चुके हैं। जहां हिजबुल्लाह के नेता नसरल्लाह ने बुधवार को एक भाषण में कहा कि उनके पास ईरान, इराक, सीरिया, यमन और अन्य देशों से बहुत सारे हजारों की संख्या में लड़के भेजे जा रहे हैं जो कि अब इसराइल के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए तैयार किए जा रहे हैं। तो ये हैं आज की इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय खबरें। क्या कुछ कहना है इन सभी पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।